हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होप कि सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पाव भाजी की रेसिपी। तो पाव भाजी मुंबई का एक स्ट्रीट फूड है जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी ट्राई करें और मेरे वीडियो को एंड तक देखें ताकि इसमें जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं वो आपको अच्छे से फॉलो करके बाज़ार की जैसी पाव भाजी आप घर पे भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे वेजिटेबल्स कट की हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, उनको मैंने बहुत ही बारीक काट लिया है। उसके बाद मैंने वन एंड हाफ़ कैरेट ली है, तो इसको भी हम बारीक काट लेंगे। देन मैंने इसमें दो पोटैटो ऐड किए हैं जो कि हैं बड़े साइज़ के, तो इनको भी हम इस तरह से काट लेंगे। उसके बाद मैं इसमें कट करूँगी कैप्सिकम, जो कि मैंने एक ली है। इसको जितना हो सके आप बारीक काटें वो अच्छा रहेगा। देन मैंने इसमें एक बीटरूट ली है। तो बीटरूट हम इसलिए ऐड कर रहे हैं कि इसमें हमें जो फूड कलर है वो नहीं लेना पड़े और जो भाजी का कलर है वो अच्छा आए। तो आप देखिएगा इससे भाजी का कलर बहुत अच्छा आएगा। तो मैं कुकर में एक चम्मच के करीब तेल डाल दूँगी। तो उसमें हमें डालना है थोड़ा सा जीरा। जीरा ज़्यादा नहीं, नहीं डालना है क्योंकि उसके बाद हमें जो तड़का लगाना है उसमें भी हमें जीरा ऐड करना है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं जीरा डालूँगी इसमें। देन मैं इसमें जो पाव भाजी का मसाला है वो ऐड कर दूँगी। तो पाव भाजी का मसाला हम जो वेजिटेबल में डाल के उबालेंगे, इसमें जो भाजी का फ्लेवर है ना वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी टमाटर। तो हमें इसमें ये सब सब्जियाँ ऐड करनी है, बस हमें कैप्सिकम नहीं डालना है अभी। तो कैप्सिकम हम जब भी डालेंगे जब हम प्याज को भूनेंगे, उसके साथ ही हमें इसको डालना है। तो मैं यहाँ पे टमाटर, बीटरूट, गाजर और आलू ये सब चीज़ें मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और इसको अच्छे से आप चला लीजिए। जो हमने पाव भाजी का मसाला डाला है वो अच्छे से इस पर कोट हो जाए। तो उसके बाद हमें कुछ नहीं करना, बस इसमें हमें ऐड करना है। हाँ, मैंने इसमें थोड़े से मटर भी डाले हैं। तो जो भी आपके पास वेजिटेबल अवेलेबल हो वो सब इसमें ऐड कर सकते हो आप। तो मैंने हाँ, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिए कि जो इसमें मैंने पानी लिया है वो गर्म ही डाला है इसमें। इससे हमारी जो भाजी का कलर है वो बहुत ही अच्छा आएगा और जो मसालों का फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आएगा। तो फिर मैंने कुकर को बंद कर दिया है और पानी मैंने इसमें आधा लीटर के करीब लिया है।
तो अब मैं इसको सीटी आने तक रख दूँगी। इससे, इस पे हमें दो सीटी लेनी है और जब तक सीटी आ रही है तब तक मैं <clears throat> जो तड़के का है प्याज वो मैं इस अभी कट कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं। दो सीटी आने के बाद हमें इसको दस मिनट तक और पकाना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो जब तक सब्ज़ी पक रही है तब तक मैं इसमें धनिया भी रेडी कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि जो सब्जियों को मैश करने का काम है वो ज़्यादा देर तक नहीं करना पड़े आपको और आपकी भाजी अच्छे से मैश हो जाए तो आपको उनको पहले ही बॉईल कर लेना पड़ेगा इस तरह से। जैसे कि मैंने किया है उसको दो सीटी के बाद उसको आपको दस मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। तो लीजिए हमारा तैयार हो गया तड़के का सामान। अब मैं इसमें कढ़ाई में डालूँगी, एक चम्मच के करीब तेल डालूँगी और इसमें साथ में ही हमें ऐड करना है बटर। तो बटर डालने से क्या है, जो भाजी का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो आपको ऑयल के साथ ही इसमें दो बड़े चम्मच बटर ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे ये बटर बटर अमूल का यूज़ किया है मैंने इसमें। तो इससे क्या है कि जो भाजी का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा चम्मच के करीब जीरा। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने बटर डाला है वो बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए, नहीं तो इसका फ्लेवर है जो वो ख़राब हो जाएगा। और जो हमने जीरा डाला है वो भी बिल्कुल कम गैस पे ही भूनना है इसको। तो ऑयल को ज़्यादा नहीं पकाएँ, नहीं तो ये जीरा भी जल जाएगा इसमें। तो ये बटर मैंने पहले कम डाला था, अभी मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है बटर। तो जीरा अच्छे से जो सिक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो मैंने तो क्या किया था कि जैसे ही इसमें बटर डाला तो मैंने एक बार आँच बिल्कुल बंद ही कर दी ताकि वो जो बटर है वो जले नहीं। तो उसके बाद मैंने फिर से ऑन की है और इसको कम आँच पे ही हमें भूनना है और प्याज को इतना नहीं भूनना है कि वो बिल्कुल रेड हो जाए, तो हमें हल्का सा ब्राउन ही करना है इसको। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें कितना ब्राउन करना है। तो देखिए आपको कुछ इस तरह से इतना हमें जो कलर आ जाए प्याज का, तो इस कंसिस्टेंसी तक हमें इसको भूनना है। देन हम उसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च जो हमने काट के रखी हुई है।
अब मैं ऐड करूँगी इसमें नमक। तो नमक आपको अपने अकॉर्डिंग लेना है इसमें। मैंने दो चम्मच ऐड किया है। तो उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी लाल मिर्च पाउडर। ये भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने आधा चम्मच के करीब यहाँ पे लाल मिर्च ऐड किया है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर। तो आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे हल्दी ऐड किया है। और मसालों को चलाते रहें बीच बीच में ये, ताकि ये जल नहीं जाए। और उसके बाद हमें ऐड करना है दो चम्मच पाव भाजी का मसाला। तो मसालों को अच्छी तरीके से भून ले और जैसे ही ये भून जाए तो इसमें हमें अब फिर से पानी ऐड करना है थोड़ा सा। तो पानी हमें फिर गर्म ही डालना है, इसमें ठंडा पानी का यूज़ नहीं करना है। तो देखिए इसमें पानी डालते ही बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। तो जैसे ये बॉयल हो, हमें जो जो हमने अभी सब्ज़ियाँ बॉयल करके रखी हुई हैं वो भी हम इसमें ही ऐड करेंगे। तो ये मैं कुकर में मैश ना करते हुए इसको कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो कढ़ाई में ही मैं इसको मैश करूँगी। तो अभी आपको क्या करना है कि पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही मतलब तेज़ आँच पर रखना है ताकि जो इसका पानी है वो पूरी तरह से इसमें सब्ज़ियाँ एब्ज़ॉर्ब कर लें। तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से और नमक डाला है क्योंकि मैंने जब वेजिटेबल बॉईल की थी तो मैंने उसमें नमक नहीं ऐड किया था। तो अभी मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है। तो अभी पाँच मिनट तक मैंने इसको ऐसे ही तेज़ आँच पे चलाया है तो देखिए ये कैसी हो गई है। अब इसको हम पोटैटो मैशर या जो भी आपके पास हो, उससे आप इसको अच्छे तरीके से मैश कर लें। तो मैं तो यहाँ पे रई का यूज़ कर रही हूँ, जो नॉर्मली अपन घरों में छाछ वाछ बनाने के काम में लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह की हो गई है। तो बस इसको ऐसे ही तेज़ आँच पे थोड़ी देर तक हमें चलाते रहना है।
तो इसको ऐसे ही तेज़ आँच पे थोड़ी देर तक चलाते रहना है हमें। और ऊपर से मैं इसमें ऐड करूँगी हरा धनिया। तो हरा धनिया डालते ही देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है भाजी का और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो बनाते बनाते मेरा तो मन कर रहा है खाने का और मुझे भूख भी बहुत लग रही है इसको देख के। तो इसको ऐसे ही थोड़ी देर तक हमें चलाना है। अब भाजी हमारी लगभग तैयार है तो इसको ढक के रख देते हैं। अब हम सेकेंगे पाव। मैंने यहाँ पे लोहे के तवे पे थोड़ा सा बटर लगाया है और इस पे डालेंगे भाजी जो अभी हमने रेडी की है। तो इससे क्या है कि जो पाव भाजी में फ्लेवर आएगा वो बिल्कुल आपके स्ट्रीट पाव भाजी का फ्लेवर आएगा। आपको ऐसे लगेगा ही नहीं कि आपने घर पे बनाई है, इतना अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये ट्रिक आप ज़रूर ट्राई करें। थोड़ा सा मैंने इसमें ऊपर धनिया पत्ता ऐड किया है और पाव को बीच में से ऐसे कट करके हमें पाव सेक लेने हैं। तो चारों तरफ़ से बटर लगा के ऐसे पाव को सेक लें। तो इसको हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ पाँच से छः सेकंड तक सेकना है। तो ये हमारा तैयार हो जाएगा। तो इसको मैं रखूँगी थाली में जिसकी, जिसमें कि मैंने भाजी और थोड़ी सी कच्ची प्याज, नींबू रखा हुआ है। तो ये देखने में बहुत ही टेस्टी लग रही है और होप कि आपको बहुत पसंद आई होगी। आप प्लीज़ इसको ट्राई करें और मुझे बताएँ कि आपको ये कैसी लगी। तो अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करें और अगर आपको वीडियो नहीं अच्छी लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। तो वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। Okay, bye bye.